हेलो दोस्तों, कैसे आप? Hope you doing well. तो दोस्तों कल है छब्बीस दिसंबर दो हज़ार बाईस और कल के Trading session में निफ्टी इंडेक्स और बैंक निफ्टी इंडेक्स किस प्रकार का मोमेंटम कर सकता है और इंट्राडे में बैंक निफ्टी इंडेक्स और निफ्टी इंडेक्स में कौन कौन से इंपॉर्टेंट लेवल हो सकते हैं, तो इसके बारे में हम बात करेंगे। तो video को एंड तक जरूर देखिए। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं निफ्टी इंडेक्स के बारे में कि निफ्टी में हमें किस प्रकार का मोमेंटम कल के Trading session में देखने को मिल सकता है और निफ्टी में कौन कौन से लेवल है जो इंट्राडे में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि निफ्टी में ये पंद्रह मिनट का चार्ट ओपन है और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो निफ्टी की क्लोजिंग आई है वो सत्रह हज़ार आठ सौ चौबीस के आसपास आई है और प्रीवियस सेशन में निफ्टी ने जो लो लगाया है वो सत्रह हज़ार सात सौ अस्सी के आसपास है। तो कल के इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो सपोर्ट लेवल है वो सत्रह हज़ार सात सौ अस्सी का लेवल है। इस लेवल को आपको इंट्राडे में ध्यान में रखना है। तो दोस्तों कल के Trading session में सत्रह हज़ार सात सौ अस्सी का लेवल मेजर सपोर्ट लेवल हो सकता है। अगर कल के Trading session में निफ्टी सत्रह हज़ार आठ सौ से ऊपर ओपन होती है तो ये मेजर सपोर्ट का काम यहाँ पर कर सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट सपोर्ट के तौर पर सत्रह हज़ार सात सौ अस्सी का लेवल ध्यान में रखना है। और दोस्तों सत्रह हज़ार सात सौ अस्सी का लेवल इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ पर इससे पहले के Trading session में भी इस लेवल पर एक बार इंडेक्स की क्लोजिंग आ चुकी है और यहाँ पर मल्टीपल टाइम इस लेवल के आसपास रेजिस्टेंस भी मिल चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर सत्रह हज़ार सात सौ अस्सी का लेवल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। इसको कल के Trading session में आपको ध्यान में रखना है। ये इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर कल के दिन निफ्टी इंडेक्स सत्रह हज़ार सात सौ अस्सी के नीचे ओपन होती है तो ये एक तरह से रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर इससे ऊपर ओपन होती है तो ये एक तरह से सपोर्ट का काम करेगा। और दोस्तों निफ्टी इंडेक्स में मेजर रेजिस्टेंस की बात करें तो यहाँ पर मेजर रेजिस्टेंस है अट्ठारह हज़ार पचास का लेवल, जो कि एक बहुत ही बड़ा मेजर रेजिस्टेंस है। आप यहाँ पर देख सकते हैं क्योंकि दोस्तों प्रीवियस Trading session में निफ्टी इंडेक्स ने अठारह हज़ार पचास के आसपास का हाई लगाया था, तो ये एक तरह से रेजिस्टेंस की तरह वर्क करेगा। तो यहाँ पर दोस्तों मेजर रेजिस्टेंस निफ्टी इंडेक्स में अठारह हज़ार पचास का लेवल है, इसको भी आपको कल के Trading session में ध्यान में रखना है। इस प्रकार दोस्तों ये तो हो गई बड़े टाइम फ्रेम की बात। अब हम छोटे टाइम फ्रेम पर चलते हैं और इंट्राडे के लिए और क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स हो सकते हैं, क्या इंपॉर्टेंट टारगेट लेवल हो सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर टाइम फ्रेम को चेंज कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं फाइव मिनट का चार्ट आपके सामने ओपन करता हूँ। दोस्तों यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसको जूम आउट करता हूँ जिससे आपको यहाँ पर क्लियर व्यू मिले। तो मैंने यहाँ पर दोस्तों चार्ट को जूम आउट कर दिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अठारह हज़ार पचास का लेवल इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह वर्क करेगा, क्योंकि प्रीवियस Trading session में अठारह हज़ार पचास के आसपास निफ्टी इंडेक्स ने हाई लगाया था। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है, तो इसको आपको इंट्राडे में ध्यान रखना है। अब हम दोस्तों बात करते हैं कि निफ्टी इंडेक्स कल के Trading session में सत्रह हज़ार आठ सौ चौबीस के लेवल से ऊपर ओपन होता है, यानी कल जो क्लोजिंग आई थी उससे अगर ऊपर ओपन होता है तो हमें किस प्रकार से निफ्टी इंडेक्स को ट्रेड करना है। तो दोस्तों अगर मान लीजिए कल के Trading session में निफ्टी इंडेक्स सत्रह हज़ार आठ सौ पचास के आसपास ओपन होता है तो सबसे पहला जो रेजिस्टेंस होगा वो यहाँ पर होगा सत्रह हज़ार आठ सौ अस्सी का लेवल और उसके बाद जो अगला रेजिस्टेंस होगा वो होगा यहाँ पर सत्रह हज़ार नौ सौ तीस का लेवल। यानी कल के Trading session में निफ्टी इंडेक्स ने जो भी स्विंग हाई बनाई है वो अपने आप में रेजिस्टेंस की तरह वर्क करेंगे। तो आप इन पचास पचास पॉइंट के इंपॉर्टेंट लेवल्स को कल के इंट्राडे Trading session में ध्यान में रख सकते हैं और छोटे छोटे टारगेट बनाकर आप निफ्टी इंडेक्स को कल के Trading session में ट्रेड कर सकते हैं। अब दोस्तों अगर निफ्टी इंडेक्स कल के Trading session में सत्रह हज़ार सात सौ अस्सी के नीचे ओपन होता है, जिसे मान लीजिए सत्रह हज़ार सात सौ पचास के आसपास ओपन होता है और अगर ऊपर की साइड निकलता है तो यहाँ पर सत्रह हज़ार सात सौ अस्सी का लेवल इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह वर्क करेगा और उसके बाद जो अगला रेजिस्टेंस होगा वो सत्रह हज़ार आठ सौ चौबीस का लेवल होगा जो कल के Trading session की क्लोजिंग है। तो दोस्तों इन लेवल्स को अगर आप इंट्राडे में ध्यान रखेंगे तो आप अच्छा प्रॉफिट कल के Trading session में बना सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट लेवल्स है, इनको आप इंट्राडे में जरूर ध्यान में रखें। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं बैंक निफ्टी इंडेक्स की कि बैंक निफ्टी इंडेक्स कल के Trading session में किस प्रकार ट्रेड कर सकता है और बैंक निफ्टी में क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स हो सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं कि पंद्रह मिनट का चार्ट ओपन है बैंक निफ्टी इंडेक्स में। सबसे पहले हम बड़े टाइम फ्रेम पर देखते हैं कि बड़े टाइम फ्रेम में यहाँ पर बैंक निफ्टी इंडेक्स में कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स निकल कर आ रहे हैं। तो सबसे पहले दोस्तों कल के Trading session के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है इकचालीस हज़ार छह सौ का लेवल, क्योंकि दोस्तों प्रीवियस Trading session में बैंक निफ्टी इंडेक्स ने इकतालीस हज़ार छह सौ के आसपास का लो लगाया है, तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह वर्क करेगा। अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इंडेक्स इकतालीस हज़ार छह सौ से ऊपर ओपन होता है और नीचे की साइड आता है तो इकतालीस हज़ार छह सौ का लेवल इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह वर्क कर सकता है। तो इस लेवल को आपको इंट्राडे में ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इकतालीस हज़ार छह सौ के लेवल के आसपास पहले भी इंडेक्स की क्लोजिंग आ चुकी है और बैंक निफ्टी इंडेक्स को यहाँ पर इस लेवल पर रेजिस्टेंस भी मिल चुका है। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट लेवल है इकतालीस हज़ार छह सौ का लेवल, इस लेवल को आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद दोस्तों मेजर रेजिस्टेंस की बात करें तो मेजर रेजिस्टेंस है बयालीस हज़ार दो सौ बीस से तीस का लेवल, जो बैंक निफ्टी इंडेक्स में प्रीवियस Trading session का हाई है, तो ये इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह वर्क करेगा। और दोस्तों पहले भी बैंक निफ्टी इंडेक्स को इस लेवल के आसपास रेजिस्टेंस मिल चुका है, तो ये कल के Trading session के लिए मेजर रेजिस्टेंस है, इसको आपको इंट्राडे में ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये तो होगी बड़े टाइम फ्रेम की बात। अब हम शॉर्ट टाइम फ्रेम पर चलते हैं, छोटे टाइम फ्रेम पर चलते हैं और इंट्राडे में इंपॉर्टेंट लेवल्स को देखते हैं कि और क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स हो सकते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर फाइव मिनट का चार्ट ओपन कर लिया है। अब मैं यहाँ पर चार्ट को थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ जिससे आपको क्लियर व्यू मिले कि कौन सी लेवल यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहला इंपॉर्टेंट इकतालीस हज़ार छह सौ का लेवल है और कल के Trading सेशन में अगर बैंक निफ्टी इंडेक्स इकतालीस हज़ार छह सौ से नीचे ओपन होता है और ऊपर की साइड मोमेंटम करता है तो यहाँ पर इकतालीस हज़ार छह सौ का लेवल इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह वर्क करेगा अगर कल के दिन bank Nifty index gap down open होती है। और दोस्तों कल के Trading सेशन में bank Nifty index gap down open होकर नीचे की साइड मोमेंटम करता है तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो इकतालीस हज़ार तीन सौ बीस के आसपास का लेवल है, तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह वर्क कर सकता है। और कल के Trading सेशन में अगर बैंक निफ्टी इंडेक्स इकतालीस हज़ार छह सौ छियासठ के ऊपर ओपन होता है तो यहाँ पर जो प्रीवियस Trading सेशन के इंपॉर्टेंट हाई है वो यहाँ पर आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बैंक निफ्टी इंडेक्स ने एक स्विंग हाई लगाया है इकतालीस हज़ार आठ सौ पचास के आसपास का लेवल। तो बैंक निफ्टी इंडेक्स अगर इकतालीस हज़ार छह सौ छियासठ के ऊपर ओपन होती है तो यहाँ पर जो पहला रेजिस्टेंस इसको मिल सकता है वो इकतालीस हज़ार आठ सौ पचास के आसपास मिल सकता है और उसके बाद जो सेकंड रेजिस्टेंस मिल सकता है वो इकतालीस हज़ार नौ सौ तीस के आसपास मिल सकता है और इसके बाद अगला जो रेजिस्टेंस मिल सकता है वो बयालीस हज़ार के आसपास मिल सकता है। तो दोस्तों इंट्राडे में ये सौ से डेढ़ सौ पॉइंट्स के इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, इनको आपको ध्यान में रखना है। अगर इन पर प्राइस थोड़ा सा भी रेजिस्टेंस लेता है तो आप अपना टारगेट बुक कर सकते हैं और उससे अगर ऊपर निकलता है तो आप प्रेस एंट्री भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार आप छोटे छोटे लेवल्स को रखेंगे तो आपको अच्छा प्रॉफिट होगा, आपके प्रॉफिट होने के चांसेस भी ज़्यादा रहेंगे। अगर आप लॉन्ग टारगेट लेके चलते हैं तो वो टारगेट अचीव होने में आपको टाइम भी ज़्यादा लगता है और जितना टाइम यहाँ पर ज़्यादा लगेगा उतना आपका प्रीमियम डीके होता चला जाएगा। और दोस्तों अगर कल के Trading सेशन में बैंक निफ्टी इंडेक्स इकतालीस हज़ार छह सौ छियासठ के ऊपर ओपन होकर ऊपर की तरफ रैली करता है तो यहाँ पर जो मेजर रेजिस्टेंस लेवल है वो बयालीस हज़ार दो सौ तीस के आसपास का लेवल है। ये सबसे मेजर रेजिस्टेंस लेवल है। ये लेवल अगर कल के Trading सेशन में ब्रेक हो जाता है तो यहाँ पर आपको बयालीस हज़ार तीन सौ पचास का लेवल भी देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट लेवल्स है इंट्राडे के लिए। अगर इन लेवल्स को अगर आप ध्यान में रखेंगे तो आप इंट्राडे में बैंक निफ्टी और निफ्टी इंडेक्स दोनों में ट्रेड करके अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। इस प्रकार दोस्तों इस video में इतना ही। अगर आपको ये video पसंद आए तो video को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए मिलते हैं आपसे अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, कीप लर्निंग।